Hello everyone, welcome to electrical department. कल के डेट में किसी का भी Mock Test नहीं हो पाया। आज है पंद्रह अगस्त। तो आज के डेट में Bteup ने सभी के email पर एक email भेजा है और उस email में क्या है, Mock Test के लिए गाइडलाइन दिया गया है और Mock Test के लिए यूजर आईडी, पासवर्ड और लिंक भी दिया गया है। और इसमें पूरा साफ साफ बताया गया है कि आपके Mock Test का जो डेट है वो चेंज हो चुका है और किस ब्राउज़र पर आपको एग्ज़ाम नहीं देना है, किस प्रकार से Mock Test आप सक्सेसफुली registration कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में उस email पर बताया गया है। तो हो सकता है सभी के पास email ना आया हो, लेकिन मैंने कई स्टूडेंट से बात किया तो उनके email पर ये मैसेज आया है। तो चलिए देख लेते हैं कि उस email में क्या लिखा गया है और क्या-क्या गाइड guidelines हैं। देखिए, आप लोग जाकर अपना email आईडी चेक कर लीजिए। जो email आईडी आपने Urise पोर्टल पर दिया था उसी email आईडी पर ये मेल आया है, सभी को आया है ये मेल। अगर किसी को नहीं आया है तो मुझे बता दें, जो भी दिक्कत होगा अपने आप कॉलेज से कांटेक्ट कर सकते हैं कि email क्यों नहीं आया, या फिर आप वेट कर लीजिए, email आ जाएगा। देखिए यहाँ पर सपोर्ट करके email आया है UPBT online assessment. कुछ इस प्रकार से आपको email दिखेगा। अगर आपको email पर नहीं दिखता है तो आप वहाँ पर सर्च बॉक्स का ऑप्शन होगा, वहाँ पर सर्च भी कर लीजिए कि ये email हो सकता है छूट गया हो या फिर आया हो, आप देख ना पा रहे हो, तो आप वहाँ पर UPBT online assessment search करेंगे तो ये email अगर आया होगा तो दिख जाएगा। अब यहाँ पर आपको हम पूरा email दिखा दे रहे हैं। देखिए सबसे ऊपर लिखा है UPBT online assessment और फिर यहाँ पर देखिए जिसके नाम से email, जिसके जिसके मतलब फ़ोन पे email आया है उसका नाम भी लिखा गया है। जैसे यहाँ पर देखिए हाय विजय गर्ग लिखा है। तो उसके बाद क्या दिया, how to take assessment, assessment के लिए कैसे लें। उसके बाद देखिए क्या दिया यहाँ पर ओपन यूआरएल, मतलब यहाँ पर भी क्या क्या दिया है देख सकते हैं आप। यूआरएल दिया है, यूजर आईडी दिया है और पासवर्ड दिया है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा अपडेट यही है कि शेड्यूल्ड फॉर Mock Test, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे scheduled for mock test. Mock test उसने जो दिखा रहा था कि आपका Mock Test जो है फाइनल ईयर वालों का वो एग्जाम के एक दिन पहले होगा, उसमें यही दिखा रहा था। लेकिन अब Mock Test का डेट जो है बदल चुका है और सभी के email पर Mock Test का नया डेट जारी कर दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपका Mock Test जो है डेट पंद्रह, सोलह एंड सत्रह अगस्त को आपका Mock Test होगा और टाइमिंग क्या है, टाइमिंग भी चेंज हो चुका है। टाइमिंग यहाँ पर देख लीजिए नौ ए एम, सुबह नौ बजे से छः पी एम के बीच कभी भी आप Mock Test दे सकते हैं। लेकिन अब एक दिक्कत वाली बात और क्या है वो आपको बता देते हैं कि Bteup के जो Urise पोर्टल है उस पर Mock Test का कुछ अलग ही डेट दिखा रहा है।
अब देखिए दिक्कत वाली बात यही है कि जब आप Urise पोर्टल खोलते हैं और एग्जाम जो टाइम टेबल वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर यही लिख के आता है कि Mock Test 16 अगस्त मतलब कि कल के डेट में शुरू होगा। और जो आपके email पर नोटिस आया है उसमें बताया जा रहा है कि आपका Mock Test जो है वो 15, 16 और 17 को सुबह 9 बजे से 6 बजे के बीच में होगा। तो आपको बता दें कि जो आपके email पर आया है वही सही है। आपको अगर आपका registration हो जाता है, जैसे जब आप लॉगिन करेंगे, अगर लॉगिन हो जाता है तो उसी टाइम registration के साथ ही आप Mock Test दे पाएंगे, या फिर 15 अगस्त हो या फिर 16 अगस्त हो। आज के डेट में हो सकता है शाम तक सभी का लॉगिन हो जाए। अभी भी हमने ट्राई किया लेकिन लॉगिन नहीं हो रहा है, वही इनकरेक्ट बता रहा है। देखिए जब आप email पर देखेंगे, जिसके पर भी email आया होगा वहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसका मतलब आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है कि for final semester final year examination, ये क्या है देखिए दिया है। देखिए इसमें इसमें यह दिया है कि स्लॉट वन में क्या होगा। स्लॉट वन में आप लॉगिन करेंगे आठ पैंतालीस ए एम पर और आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा नौ बजे से। कहने का मतलब है जैसे आप जब लॉगिन करते हैं तो तुरंत ही तुरंत ही Mock Test नहीं स्टार्ट होता है, उसमें कुछ टाइम लेता है, इसके बाद टेस्ट स्टार्ट होता है। मतलब कि अगर आठ पैंतालीस पर लॉगिन करते हैं तो आपका नौ बजे क्या होगा, टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार स्लॉट टू में होगा, ग्यारह पंद्रह पर लॉगिन करेंगे, आपका टेस्ट स्टार्ट होगा ग्यारह तीस पर। ठीक पंद्रह मिनट बाद क्या होगा, आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब यही है कि लॉगिन करने के कुछ देर बाद आपका टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, अब आगे जो आपको हम बताएंगे उसको आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि Mock Test को लेके यही गाइडलाइन जारी हुआ है। Mock Test आप किस प्रकार से देंगे और क्या-क्या गलतियां आपको नहीं करनी है। यहाँ पर देखिए पूरा डिटेल में क्या है, Mock Test के लिए गाइडलाइन जारी हुआ है। हम बारी-बारी से आपको स्टेप वाइज बता देते हैं कि इसमें क्या लिखा गया है। सबसे पहले सबसे पहले आपका ये स्टेप वन है। सबसे पहले क्या करना है, जो आपको यूआरएल मिला है उस पर आपको क्लिक करना है, यूजर आईडी और पासवर्ड डालना है और इसके तुरंत बाद लॉगिन पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, सबसे पहला स्टेप यही है कि आपको लॉगिन यू यूआरएल पर क्लिक, क्लिक करना है, लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालकर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर और एग्ज़ाम के लिए आपको किस ब्राउज़र का उपयोग नहीं करना है और किस ब्राउज़र का उपयोग करना है। देखिए सबसे पहली बात, ब्राउज़र के कौन से मतलब कौन सा ब्राउज़र एग्ज़ाम के लिए सबसे बेस्ट रहेगा, तो आपको बता दें सबसे बेस्ट रहेगा गूगल क्रोम। वर्जन जो है इसका 75 दिया गया है, इसमें कोई भी वर्जन हो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। हम गूगल क्रोम का उपयोग कर सकते हैं, मोजिला फायरफॉक्स, ये दोनों प्रस्तावित हैं, मतलब एग्ज़ाम के लिए ये ज़्यादा सूटेबल हैं। और यहाँ पर देखिए लिख दिया गया है कि सफारी ब्राउज़र का उपयोग परीक्षा के लिए नहीं किया जाना चाहिए। तो आप गलती से किसी और ब्राउज़र का, जैसे यूसी ब्राउज़र हो गया और कोई ब्राउज़र हो गया, उसका उपयोग मत कीजिएगा। सबसे बेस्ट है गूगल क्रोम, जो आपको लैपटॉप या फिर मोबाइल में भी देखने को मिल जाएगा।
तो बात ये बात ध्यान में रखिएगा कि किसी और अन्य ब्राउज़र का उपयोग मत करिएगा। अब देखिए यहाँ पर जब आप लॉगिन करेंगे तो बहुत से स्टूडेंट कह रहे हैं कि लॉगिन कर लिया, मतलब कि यूजर आईडी और पासवर्ड मिल गया तो registration करने की क्या ज़रूरत है। तो देखिए दोस्तों ऐसा नहीं है, आपको भले ही यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल गया है, वो यूज़र और पास आईडी आईडी और पासवर्ड इसीलिए मिला है ताकि आप registration कर सकें। registration करेंगे तभी एग्ज़ाम दे पाएंगे। इस गलतफहमी में ना रहें कि आईडी पासवर्ड मिल गया तो उसी से एग्ज़ाम भी दे देंगे। बिना registration के आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, आप लॉगिन ही नहीं कर पाएंगे उस टाइम। तो देखिए यहाँ पर दिया है registration फॉर्म, ठीक है। registration फॉर्म में देखिए आपको क्या क्या करना है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, वहाँ पर अपना लॉगिन आईडी डालना होगा यहाँ पर। फिर उसके बाद आपका नेम डालना होगा और कॉन्टैक्ट नंबर और email आईडी, मतलब आपका नाम, email आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब चीज़ें आपको डालना होगा। इसके बाद क्या करेगा, ये वेरीफाई करेगा। जब आप यहाँ पर प्रोसीड एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो क्या करेगा, ये वेरीफाई करेगा। अगर वेरीफाई हो जाता है, मतलब आपका जो यूज़र आईडी है और email आईडी है, मोबाइल नंबर है, ये सब चीज़ें वेरीफाई होने के बाद आप अपने फेस को कैप्चर करने के लिए आगे वाले स्टेप पर जा सकते हैं। कहने का मतलब ये स्टेप नंबर टू है, जहां पर आपको email आईडी, पासवर्ड, ओ email आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करने के बाद जब आप अगले स्टेप पर जाएंगे तो वहाँ पर आपके फ़ोटो को कैप्चर किया जाएगा और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि जो आप एग्ज़ाम दे रहे हैं वही आपका मतलब फेस है कि नहीं है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल साफ शब्दों में लिखा गया है कि छात्रों का roll number, mobile number, email ID, विषय कोड और नाम जैसे विवरणों की जांच करनी होगी। फिर क्या होगा, यदि उपरोक्त विवरण सही है, अगर आप वेरीफाई कर जाते हैं तो आप फेस ट्रेनिंग और Mock Test के साथ आगे बढ़ सकते हैं। कोई भी दिक्कत होती है तो आप Urise पोर्टल स्टूडेंट लॉगिन पर जाकर बदलाव कर सकते हैं और, और जो आपका परिवर्तन बदलाव करेंगे वो आपको Urise पोर्टल पर 48 घंटों में दिखाई देगा। तो वे स्टूडेंट परेशान मत हो जिनका email आईडी या पास email आईडी या मोबाइल नंबर कोई भी डिटेल गलत है। आपको क्या करना है, केवल Urise पोर्टल पर जाना है, अपडेट करना है। अपडेट करने के 48 घंटे बाद Urise पोर्टल पर वो अपडेट दिखाई देने लगेगा। अब इसके बाद आप आ जाएंगे थर्ड स्टेप पर। देखिए थर्ड स्टेप में इसमें बताया गया है कि उम्मीदवार को सामान्य क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके पुनः लॉगिन करना होगा, फेस ट्रेन में लॉगिन उम्मीदवार पोस्ट करे। अब जो आपको यूजर आईडी और पासवर्ड मिलेगा फिर से आपको उसी पे लॉगिन करना है, मतलब कि आपका email आईडी और फिर जो आपका सब्जेक्ट वगैरह वो वेरीफाई हो चुका है। अब तीसरे स्टेप में आपको यही करना है, आपका फ़ोटो कैप्चर किया जाएगा। देखिए इसमें डिटेल में क्या लिखा है उसको आपको बता देते हैं। यहाँ पर देखिए डिटेल में लिखा गया है कि please ensure that your face is in the middle of the frame, मतलब कि आपको यहाँ पर जो फ्रेम दिख रहा है उसमें आपका फोटो जो है बिल्कुल बीचों बीच आना चाहिए। देखिए और सेकंड क्या लिखा है कि please ensure that you are sitting in a well illuminated room, कहने का मतलब है उचित प्रकाश में आपको बैठना है। और तीसरा क्या इसमें लिखा है, please ensure that you are not wearing any mask और हुडल, मतलब किसी प्रकार का अन्य कपड़ा नहीं पहनना है जिससे आपका चेहरा ढक सके और किसी प्रकार का मास्क नहीं पहनना है। अब ये बात जो इसमें लिखी आप इसको ध्यान में रखिए, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा।
देखिए इसमें लिखा है कि please ensure to use same device while taking the test as use now. कहने का मतलब है जिस डिवाइस में आप registration करेंगे उसी डिवाइस में आपको Mock Test भी देना है। कहने का मतलब ये नहीं आप मोबाइल में registration कर लें और जाकर लैपटॉप पर दे लें। देखिए ये तो यही, ये यहाँ पर कुछ और लिखा है, बाकी जो ए के टी यू वाला एग्ज़ाम हुआ था उसमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन जब आप लोग खुद से देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। इसमें तो यही लिखा है कि आप जिस डिवाइस में registration करेंगे उसी सेम डिवाइस में आपको Mock Test भी देना होगा। साथ ही इसमें देखिए लिखा गया है कि अगर जैसे आप Mock Test दे देते हैं या फिर registration कर लेते हैं तो registration का फॉर्म जो होगा उसको आप प्रिंट कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको फिर से Mock Test देना तो लॉगिन कर सकते हैं। कहने का मतलब यही है कि जो आप registration फॉर्म में जो जो डिटेल डालेंगे उसका प्रिंट ले सकते हैं, ताकि भविष्य में फ्यूचर में अगर कोई दिक्कत हो तो आप बता सकें कि हमने ये डिटेल डाला था, फिर से आप उसी से क्या करेंगे Mock Test के लिए फिर से लॉगिन करके आप अब आपका अपना Mock Test दे पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए अगला स्टेप है, अगला स्टेप में यही हो रहा है देखिए कि लॉगिन आईडी और पासवर्ड सब कुछ आपका सही हो गया है, फेस भी क्या हुआ है कैप्चर हो चुका है, मतलब कि जो आपकी जो आपके मतलब कि वेरीफाई हो चुका है सब कुछ, आईडी हो गया, पासवर्ड हो गया और फिर जो सब्जेक्ट वगैरह है, पेपर कोड, ये सब वेरीफाई हो चुका है और साथ में आपका फेस भी वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पर वो सब कुछ क्या दिखेगा आपको पूरा अच्छे से दिखने लगेगा। तो अब हम अगला स्टेप बताते हैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। जब आपका फेस वेरीफाई हो जाएगा, फेस कैप्चर, तो यहाँ पर दिखाई देगा कि टेस्ट असाइंड और टेस्ट टेकन, मतलब कितनी बार आपने टेस्ट दे चुका है, दे चुके हैं और टेस्ट का टाइम जो होगा तीस मिनट होगा। और यहाँ पर कंटिन्यू करके आप टेस्ट को स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपको अगला पेज दिखेगा। अगले पेज में आपको यही दिखेगा, देखिए कैमरा अगर ऑन रहेगा तो, तो ही क्या होगा, आगे के स्टेप जा पाएंगे। मतलब कि जैसे आप यहाँ पे प्रोसीड नाउ पे क्लिक करेंगे तो ये ये चारों चीज़ें वेरीफाई होंगे। जब ये वेरीफाई हो जाएंगी, मतलब कि अगर देखी दिखेगा उसमें कि कैमरा ऑन है, माइक्रोफोन भी ऑन है, ब्राउज़र जो है क्रोम या फायरफॉक्स होना चाहिए, इसके अलावा कोई भी ब्राउज़र का उपयोग नहीं करना है, और आपका इंटरनेट स्पीड भी अगर ठीक ठाक है तो यहाँ पर ये चारों चीज़ें वेरीफाई हो जाएंगे, तो आप अगले पेज पर चले जाएंगे। अब आपको अगला पेज देखिए, अगला पेज कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। जैसे ही आप देखिए अगले पेज पे जाएंगे, यहाँ पर कुछ टाइम आपको वेट करने के लिए बोलेगा। इसके बाद ये प्रोसीड नाउ वाला ऑप्शन जो होगा ग्रीन हो जाएगा। जब प्रोसीड नाउ वाला ऑप्शन ग्रीन हो जाएगा तो आप प्रोसीड नाउ पर क्लिक करके Mock Test को स्टार्ट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर आप देखिए, जैसे ही अगर आप लैपटॉप पर एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर मोबाइल में एग्ज़ाम दे रहे हैं, अगर किसी और विंडो में जाते हैं या आपके फ़ोन पर कोई पॉपअप आता है तो आप क्या होगा, आपको वार्निंग मिलेगा। इस वाले पॉइंट को आप ध्यान से देखिए, जैसे ही आप किसी और विंडो को खोलते हैं या कोई अन्य टैब खोलते हैं तो आपको वार्निंग मिलेगा और वार्निंग किस प्रकार से दिखाई देगा वो आपको हम दिखा देते हैं। देखिए जो वार्निंग होगा कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए पंद्रह में से चार, four out of warning, fifteen warning, पंद्रह में से चार वार्निंग इन यहाँ पर दिख रहा है। इसका मतलब यही है कि चार, चार बार इनको वार्निंग मिल गया है। और इसमें दिख रहा है कि please do not navigate out of test window during the test, मतलब टेस्ट के समय अगर आप दूसरे विंडो पर जाते हैं तो इस प्रकार की वार्निंग आपको देखने को मिल सकता है। और साथ ही ये ए के टी यू के सॉफ्टवेयर से ही एग्जाम हो रहा है तो अपर यू एफ एम का केस भी बन सकता है अगर आप ज़्यादा चीटिंग वगैरह करते हैं तो। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको बता दें कि आपको आप, आप आपके ऊपर यू एफ एम कब लग सकता है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर नोट, नोट कर दी, दिया गया है कि in case of more than 25 navigation counts U F M may be done. अगर 25 से अधिक बार नेविगेशन होता है, मतलब आप दूसरे विंडो वगैरह कोई चीटिंग वगैरह करते हैं तो आपको, तो आपके ऊपर यू एफ एम का केस बन सकता है, मतलब कि आपको दोषी ठहराया जा सकता है। तो ऐसा आपको नहीं करना है, बिल्कुल ईमानदारी से एग्जाम देना है, नहीं तो क्या होगा, दिक्कत हो जाएगा, यू एफ एम केस वगैरह बनेगा तो बहुत सारा दिक्कत हो जाएगा। और देखिए लास्ट में ये भी बता दिया गया है कि अगर आया, मतलब देखिए इसमें लिखा है कि आपको यह निर्देशित किया जाता है कि परीक्षा एक पर्याप्त रोशनी वाले कमरे में शांत माहौल में दें। सभी प्रकार का व्यवधान, चाहे वो आपका बात करना हो किसी से या फिर रोशनी कम हो या अथवा कोई अन्य व्यक्ति आपके स्क्रीन पर उपस्थित होने, होना हो रहा हो, यह सब चीज़ें आपको यू एफ एम की श्रेणी में पहुंचा सकता है। मतलब अगर आप जैसे कि प्रॉक्टर निगरानी कर रहा है, आप क्या है दूसरे व्यक्ति को कैमरे के सामने ला रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, या फिर रोशनी कम करके जानबूझकर रोशनी कम कर रहे हैं ताकि हमारा फेस अच्छे से न दिखे और नकल कर पाएँ, तो ये सब चीज़ें आपको यू एफ एम की श्रेणी में ला सकता है। बाकी इसमें बहुत बड़ा डिटेल में इसमें दिया गया था, वो आपको हम अगले वीडियो में बता देंगे। ये वीडियो बहुत लंबा हो गया इसलिए इस वीडियो में केवल इतना ही। बाकी जो भी दिक्कत है आपको हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया गया है, उसको भी हम आपको अगले वीडियो में बता देंगे। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक बेहतर अपडेट के साथ।